Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. ये ancient History का दूसरा चैप्टर है। पहले हम पढ़ चुके हैं जो इतिहास के स्रोत थे ancient History के, वो सभी चीज़ें वहाँ पहले कवर हो चुकी हैं दूसरे वीडियो में। अब इस वीडियो में हम देखेंगे जो पाषाणकालीन स्थल थे जितने भी, कहाँ से क्या साक्ष्य मिला, यूपी में कौन कौन सी जगह है पाषाण काल से संबंधित, तो जितनी भी नौ पाषाण काल तक की बातें हैं यहाँ पे डिस्कस की जाएंगी। और इस वीडियो के लास्ट में पांच क्वेश्चन होंगे जिससे हमें पता चलेगा कि आपने कितना अच्छे से पढ़ा। आपको खुद को उसको अपने आप को टेस्ट करना है कि आपने कितनी चीज़ें सीखी हैं इस वीडियो से, क्योंकि UPPCS में ऐसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो जो पांच क्वेश्चन मैंने रखे हैं उसके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करने हैं। उसके बाद फिर अगले वीडियो में मैं उन सभी का नाम दिखाऊंगी यहाँ पे जिसने जिसने सभी सही आंसर किए होंगे, इससे लोग सभी को पता चलेगा कि जो भी उसका सही आंसर होगा, क्योंकि उस तरह के क्वेश्चन UPPCS में काफ़ी पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे कि प्राचीन भारत के इतिहास को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक है प्रागैतिहासिक काल, दूसरा है आदि ऐतिहासिक काल, तीसरा है ऐतिहासिक काल। अब तीनों में अंतर क्या है? तो प्रागैतिहासिक काल के कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। जो भी चीज़ें हमें जानकारी मिलती है वो पुरातत्वविदों से मिलती है, खुदाई में जो चीज़ प्राप्त हुई है बस उसी से इसकी जानकारी मिलती है। एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका? स्टोन एज, पाषाण काल, उस टाइम का कुछ भी लिखित हमारे पास नहीं है। अब पाषाण काल को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, ये सभी चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल को भी आगे तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, इसे आगे पढ़ेंगे। अब दूसरा चीज़ जो है आद्य ऐतिहासिक काल। पहले हो गया प्रागैतिहासिक, जिसका लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, बस पुरातत्वविदों से चीज़ें पता चली हैं। दूसरा है आद्य ऐतिहासिक काल, इसके लिखित साक्ष्य उपलब्ध हैं लेकिन लिपि जो है उसकी, जो चीज़ें लिखी गई हैं वो इतनी गूढ़ है, इतनी अपठनीय है कि हमें समझ नहीं आता। तो इसका उदाहरण क्या होगा? हड़प्पा सभ्यता जो थी वहाँ पे हमें चीज़ें लिपि प्राप्त हुई है लेकिन उसे पढ़ने में कोई भी सक्षम नहीं हुआ। अब आगे देखेंगे क्या चीज़ें हैं। जो तीसरा वाला है ऐतिहासिक काल, जिसकी, जिसकी जानकारी हमें पुरातत्वविदों से भी मिली है, इसके साहित्यिक स्रोत भी उपलब्ध हैं, तरह तरह के अभिलेख उपलब्ध हैं। ये सभी चीज़ें हमने पिछले वाले वीडियो में देखी है, कौन कौन से अभिलेख जो हमें प्राप्त हुए हैं, इतिहास की जहाँ से जानकारी मिलती है। इसका उदाहरण क्या होगा? तो लगभग 600 ईसा पूर्व के बाद का जो टाइम है, उस टाइम के बाद हमारे पास बहुत सारे ग्रंथ ऐसे हैं, बहुत सारी पुस्तकें हैं जिससे हमें इतिहास की जानकारी मिलती है। तो ये हो गया ऐतिहासिक काल। तीन पार्ट हो गया, प्रागैतिहासिक, आदि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। अब इस चैप्टर में जो हमें पढ़ना है वो प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ना है, पूरा पाषाण काल के बारे में, जितना भी पाषाण काल में चीज़ें हैं वो सभी यहाँ पे कवर की, की जाएंगी। पूरा पाषाण काल सबसे पहले देखते हैं। पूरा पाषाण काल को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहले वाला है पूरा पाषाण काल, फिर आता है मध्य पाषाण काल, फिर आता है नव पाषाण काल। लेकिन पहले वाले काल को, जो पूरा पाषाण काल है, इसे भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। किस किस पार्ट में? निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल।
तो पूरा पाषाण को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, निम्न, मध्य और उच्च में। निम्न पूरा पाषाण काल जो प्रारंभ होता है लगभग एक लाख ईसा पूर्व पहले की बात है ये, प्रारंभ जब हुआ था, प्रारंभ से लेके एक लाख ईसा पूर्व तक चला था निम्न पूरा पाषाण काल। फिर एक लाख ईसा पूर्व से चालीस हज़ार ईसा पूर्व तक लगभग चला था मध्य पूरा पाषाण काल। इतना डेट याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस स्टार्टिंग से याद रखिए। सबसे पहले शुरू हुआ था निम्न पूरा पाषाण काल, फिर आया था मध्य पूरा पाषाण काल, फिर आया था उच्च पूरा पाषाण काल। ये सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। उसके बाद आया था मध्य पाषाण काल, वो अलग चीज़ है, उसके आगे पढ़ेंगे उसको। अब देखेंगे कि पूरा पाषाण काल के कुछ औजार हमें प्राप्त हुए हैं, जो तीनों पूरा पाषाण काल है, निम्न, मध्य, उच्च, अलग अलग चीज़ें प्राप्त हुई हैं, एग्जाम में पूछी जाती हैं। निम्न पूरा पाषाण काल से हमें हाथ की कुल्हाड़ी मिली है, तछड़ी मिली है, काटने का औजार मिला है, तो ये सब निम्न पूरा पाषाण काल की बात है। फिर है मध्य पूरा पाषाण काल, इसमें काटने के औजार मिले हैं, फलक, बेधनी, खुरचनी, मतलब चीज़ें छोटी होने लगी, जो औजार थे वो छोटे होने लगे, लेकिन उसकी जो सफाई थी काम करने की वो बढ़ने लगी। तो मध्य पूरा पाषाण काल को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, फलक संस्कृति। तो फलक संस्कृति किस काल को कहते हैं? मध्य पूरा पाषाण काल को। फिर तीसरा है उच्च पूरा पाषाण काल, यहाँ पे तछड़ी और खुरचनी आने लगी, जो छोटे छोटे हथियार होते थे, पतले पतले नुकीले, वो सभी चीज़ें आने लगी मध्य पूरा पाषाण में। मतलब औजार छोटे होने लगे और ज़्यादा तीखे होने लगे। तो ये सब चीज़ें हैं पूरा पाषाण काल के बारे में। औजार हो गया ये। अब आगे देखेंगे कुछ केंद्र है पूरा पाषाण में। तो निम्न पूरा पाषाण के जो केंद्र हैं वो उत्तर पश्चिम में सोहन घाटी एक है, जो पाकिस्तान का ये क्षेत्र है, सोहन नदी के किनारे, उसे बोलते हैं सोहन घाटी। निम्न पूरा पाषाण के स्थल यहाँ से प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा पेबुल चौपर चापिंग संस्कृति, इसी जो सोहन घाटी वाली संस्कृति है उसे पेबुल चौपर चापिंग संस्कृति कहते हैं, क्योंकि जो एक तरह का हथियार होता है, औजार होता है ये पेबुल चौपर चॉपिंग, जिससे चीज़ें काटी जाती हैं, उस तरह का ये हथियार होता है। तो इस टाइम पे ऐसे हथियार काफ़ी यूज होते थे, इसलिए इसे एक संस्कृति का नाम दे दिया गया है, पेबुल चौपर चापिंग संस्कृति। और दक्षिण भारत में हमें हैंड एक्स लीवर संस्कृति मिली है, वहाँ पे हैंड एक्स मिली है, तो इसीलिए हैंड एक्स लीवर संस्कृति उसको बोल दिया गया है। तो हमें हैंड एक्स कहाँ से मिली है? दक्षिण भारत से, इसीलिए इसे हैंड एक्स संस्कृति भी कहा जाता है। और ये निम्न पूरा पाषाण की बात है, सबसे पुरानी बात है ये। और इसके साथ इसके अलावा भीम बेटका गुफाओं में मिले हैं, जो कि मध्य प्रदेश की गुफाएं हैं भीम बेटका। तो भीम बेटका भी हम आगे भी पढ़ेंगे, हर जगह आएगा। तो सभी जितने भी काल हुए थे पाषाण काल में, सभी की जानकारी भीम बेटका से प्राप्त होती है। भीम बेटका कहाँ है? मध्य प्रदेश में, रायसेन जिले के पास। उसके बाद है belan ghati से भी निम्न पूरा पाषाण काल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। belan ghati कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश का जो प्रतापगढ़ वाला एरिया है वहाँ पे है belan ghati. आगे चलेंगे मध्यपुरा पाषाण काल, इसके साक्ष्य कहाँ मिलते हैं? बेतवा घाटी में और सोन घाटी में। ये दोनों एरिया मध्य प्रदेश में ज़्यादातर पड़ते हैं, बेतवा और सोन। इसके अलावा कृष्णा घाटी कर्नाटक में इसके साक्ष्य मिले हैं मध्यपुरा पाषाण काल के। belan ghati में, उत्तर प्रदेश की belan ghati में भी मध्यपुरा पाषाण के साक्ष्य मिले हैं। अब उत्तर प्रदेश हमें अच्छे से पढ़ना है क्योंकि हम यूपी का एग्जाम देने वाले हैं। तो belan ghati के में निम्न पुरा पाषाण काल के भी साक्ष्य हैं और मध्य पुरा पाषाण काल के भी साक्ष्य हैं। उसके बाद उच्च पुरा पाषाण काल के भी साक्ष्य मिलेंगे। तो जितने भी पुरा पाषाण की बात है सब में belan ghati आएगी। फिर महाराष्ट्र से भी मध्य पुरा पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में कहाँ से? नेवासा से। अभी शायद आपको ये काफ़ी चीज़ें सेम सेम लगेंगी, नाम है जो याद नहीं होंगे, लेकिन बार बार अगर आप इसको देखेंगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी। और जो बार बार चीज़ें आ रही जैसे belan ghati बार बार आ रही है तो एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती है, और भीमबेटका गुफाएं आएंगी बार बार, ये सभी चीज़ें पूछी जाती हैं। जो बहुत ही रेयर है, इसमें एक ही बार लिखा होगा वो शायद बहुत कम ही पूछा जाता है एग्जाम में। तो उच्च पुरा पाषाण काल के साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले हैं? belan ghati उत्तर प्रदेश से। इस यहाँ पे हर चीज़ के साक्ष्य मिले, मतलब पुरा पाषाण काल के जितने भी काल थे, मध्य, उच्च, निम्न, सभी के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं belan ghati से। रेनीगुंटा ये आंध्र प्रदेश में, यहाँ से उच्च पुरा पाषाण के साक्ष्य मिले हैं। सोन घाटी से मिले हैं। सिंहभूम एरिया जो है झारखंड में, वहाँ से भी उच्च पुरा पाषाण के साक्ष्य मिले हैं। अब आगे चलेंगे, कुछ तथ्य जानकारी है जो हमें याद रखनी है कि पुरा पाषाण काल में क्या चीज़ें थीं। तो कृषि जो है, कृषि की जानकारी नहीं थी पुरा पाषाण काल में, यहाँ पे नहीं और हाँ लिखा हुआ है। कृषि की जानकारी नहीं थी, आग की जानकारी थी, स्थायी आवास की जानकारी नहीं थी। यहाँ पे बस एक ही चीज़ की जानकारी थी, याद रखिए, केवल आग की जानकारी इन्हें अच्छी तरीके से थी और पूरा पाषाण काल में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं थी। स्थायी आवास नहीं थे, लोग घूम घूम के कहीं भी रह लेते थे जंगलों में। फिर बर्तन की जानकारी इन्हें नहीं थी, पशुपालन की जानकारी नहीं थी, कपड़ा की जानकारी नहीं थी, जीवन शैली बड़े बड़े जानवरों का ये लोग शिकार करते थे। खाद्य संग्रह की जानकारी थी, खाद्य मतलब जो जानवर मारते थे उन्हें इकट्ठा करते थे। उत्पादक नहीं थे, उपभोक्ता थे, जो चीज़ें रहती थी बस उसी को खाते थे, कुछ खुद कुछ नहीं ऐसा करते थे जिससे उत्पादन हो। तो ये है पूरा पाषाण काल की बात। बस लोगों ने रहना सीख लिया था, मतलब अपना जीवन यापन करते थे किसी तरह से। आग की जानकारी गलती से हो गई थी, बस पत्थर टकराए राग निकली, ये सभी ने ये स्टोरी सुनी होगी। आगे चलते हैं, अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो देख लेते हैं। पाषाण काल की सभी अवस्थाओं के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? belan ghati और नर्मदा घाटी से। यहाँ से सभी जितनी भी अवस्थाएं थी, निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल, नव पाषाण काल, सभी की जानकारी belan ghati से हमें मिलती है। इसके अलावा सोहन घाटी से हमें पेबुल चॉपर चॉपिंग जो संस्कृति है उसका पता चलता है। सोहन घाटी कहाँ है? पाकिस्तान में, अभी हमने देखा था। फिर है यहीं से निम्न पुरा पाषाण काल के उपकरण सबसे पहले मिले थे सोहन घाटी से, और ये उपकरण क्या थे? पेबुल चॉपर चॉपिंग। और हैंड एक्स संस्कृति का पता कहाँ से चला है? दक्षिण भारत में। दक्षिण भारत में मद्रास से पता चला था हैंड एक्स संस्कृति का। नर्मदा घाटी में एक जगह है हथनौर, वहाँ से मानव खोपड़ी मिली है। ये चीज़ें याद रखने वाली हैं। मानव खोपड़ी कहाँ से मिली है? नर्मदा घाटी के हथनौर जगह से।
फिर है लोहदा नाला। लोहदा नाला कहाँ है? तो ये belan ghati का क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, और यहाँ से हमें मिली है मातृ देवी की प्रतिमा। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी पूरा पाषाण काल के बारे में। अब आगे देखेंगे, ये पूरा पाषाण काल ये भी चल रहा है। तो मध्य पूरा पाषाण काल में ये इसको अभी हमने देखा था, मध्य पूरा पाषाण काल को क्या कहते हैं? फलक संस्कृति। पूरा पाषाण काल को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल। तो ये मध्य पूरा पाषाण काल को फलक संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। अब उच्च पूरा पाषाण काल के बारे में कुछ चीज़ें देख लीजिए। सामुदायिक जीवन का विकास होना शुरू हो गया था, लोग समुदाय में रहने लगे थे, परिवार का उदय हुआ था, परिवार के रूप में रहते थे। ये उच्च पूरा पाषाण काल की बात है। गुफाओं की जब जगह झोपड़ियाँ आ गई थी, लोग स्थायी निवास करने लगे थे। सरकंडों से जो सरपत के सरकंडे होते हैं उनसे झोपड़ियाँ बनाते थे। और कपड़े के लिए किसका यूज़ करने लगे थे? तो कपड़े के लिए पशु चर्म, जो चमड़ा होता था पशुओं का, उसका यूज़ करने लगे थे। और इस टाइम पे चित्रकारी भी इन्होंने सीख ली थी, क्योंकि भीमबेटका में बहुत सारी चित्रकारी के हमें साक्ष्य मिलते हैं भीमबेटका की गुफाओं गुफाओं में। तो ये हो गया उच्च पूरा पाषाण काल की बात। जो निम्न पूरा पाषाण काल हमने देखा था वहाँ पे कृषि के साक्ष्य भी नहीं थे, केवल केवल आग का पता था और किसी चीज़ का पता नहीं था। तो ये हो गया उच्च पूरा पाषाण काल। अब आगे देखेंगे मध्य पाषाण काल, मीसोलिथिक जो एज थी वो आ गई है। मध्य पाषाण काल, पूरा पाषाण काल पूरी तरह से खत्म। जीवन शैली में परिवर्तन हुआ इसमें। ये 9000 ईसा पूर्व के पहले की बात है, 9000 ईसा पूर्व के टाइम की बात है ये मध्य पाषाण काल की। और पहली बार यहाँ पे सर्वप्रथम मध्य पाषाणकालीन स्थलों का पता किसने लगाया था? तो इनका नाम था सी एल कार्लाइल। इनका नाम पूछा जाता है काफ़ी, किसने मध्य पाषाणकालीन स्थलों की पहचान की थी? सी एल कार्लाइल ने। अब मध्य पाषाण काल के कुछ महत्वपूर्ण स्थल हैं। उत्तर प्रदेश का महदहा और सराय नहर से मध्य पाषाण काल की जानकारी मिलती है। पश्चिम बंगाल के बीरभानपुर से इसकी जानकारी मिलती है। और ये जितने नाम दिए हैं सभी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देखिएगा। बीरभानपुर वेस्ट बंगाल में है। लंघनाज कहाँ है? मध्य पाषाणकालीन स्थल गुजरात में है। आदमगढ़ कहाँ है? मध्य प्रदेश में। बागोर कहाँ है? राजस्थान में। टेरी समूह कहाँ है? तमिलनाडु में। उसके बाद आंध्र आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार, केरल, यहाँ से भी कुछ स्थल प्राप्त हुए हैं, लेकिन ये जितने नाम लिखे हैं सभी स्थलों के ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लंगनाज कहाँ है? गुजरात में। आदमगढ़ मध्य प्रदेश में, बागोर राजस्थान में, टेरी समूह है तमिलनाडु में, और उत्तर प्रदेश में महदहा और सराय नहर से इसकी जानकारी मिलती है। अभी आगे भी इसकी बातें करेंगे, ये सभी जगहें आएंगी, कहाँ से क्या चीज़ें मिली हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है मध्य पाषाण काल के बारे में। कृषि की शुरुआत हुई थी यहाँ से, मध्य पाषाण काल से कृषि कृषि की शुरुआत हुई, लेकिन खाद्यान्नों की शुरुआत नहीं हुई थी, याद रखिएगा। पहला खाद्यान्न जो आया था वो आया था जौ। पहला खाद्यान्न कौन सा बोया गया था? जौ। और जो खाद्यान्नों की शुरुआत हुई थी वो नवपाषाण काल में हुई थी। इस टाइम पे बस कृषि की थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त हुई थी इन्हें। आग इससे पहले ही पता चल चुकी थी, ये पूरा पाषाण काल में ही आग आ चुकी थी।
लेकिन मध्य पाषाण काल में इसकी कुछ जानकारी मिलती है सराय नहर से। उत्तर प्रदेश के सराय नहर से पशुओं की अधजली हड्डियाँ मिली हैं। तो पूछा जाता है कि पशुओं की अधजली हड्डियाँ कहाँ से मिली हैं? सराय नहर से। और एक गर्त चूल्हा मिला है, जला हुआ कुछ चीज़ें उसमें मिली हैं। गर्त चूल्हा कहाँ से मिला है? महदाह से। महदाह कहाँ? यूपी में। सराय नहर और महदाह दोनों यूपी में है। इसके अलावा बर्तन की जानकारी प्राप्त हुई है इसी काल में। मध्य पाषाण काल में बर्तन की जानकारी कहाँ से मिलती है? चौपानी मांडो से। और चौपानी मांडो कहाँ है? यह है इलाहाबाद में। सिलबट्टा की जानकारी महदाह से मिली है। ये सभी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी, ग्रुप का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक, वहाँ से इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो एक बार उसको रीड कर लीजिएगा तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। फिर आवास की जानकारी मिली है, आवास इनके अस्थायी थे। झोपड़ी के साक्ष्य मिले हैं चौपानी मांडो से, स्तंभ गर्त के साक्ष्य महदाह से मिले हैं। आवास स्थल के कुछ और साक्ष्य मिले हैं बागोर से। बागोर कहाँ है? राजस्थान में। अब आगे देखेंगे पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं। पशुपालन के साक्ष्य हमें आदमगढ़ से मिले हैं। आदमगढ़ कहाँ है? मध्य प्रदेश में। इसके अलावा बागोर से मिले हैं। बागोर कहाँ है? राजस्थान में। पशुपालन के साक्ष्य दो जगह से मिले हैं, एक है आदमगढ़, दूसरा है बागोर। बागोर राजस्थान में, आदमगढ़ मध्य प्रदेश में। लेकिन अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार पशुपालन नहीं था मध्य पाषाण काल में, याद रखिएगा। अर्थव्यवस्था का साधन पशुपालन नहीं था। चित्रकला, चित्रकला की भी शुरुआत हो गई थी मध्य पाषाण काल में, ये तो पहले भी हो चुकी थी। तो भीमबेटका और आदमगढ़ से मध्य पाषाणकालीन जो चित्रकला है वो प्राप्त हुई है। दोनों स्थल कहाँ है? मध्य प्रदेश में। इसके अलावा प्रतापगढ़ और मिर्जापुर से भी जानकारी मिली है चित्रकला की। ये दोनों स्थल यूपी में है। और ये जो भीमबेटका है इसको यूनेस्को साइट कब बनाया गया था? 2003 में। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए कहाँ है, मध्य प्रदेश में। मानव कंकाल और अंत्येष्टि की क्या प्रक्रिया थी इस टाइम पे? तो मध्य पाषाण काल में मानव कंकाल के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अंत्येष्टि क्रिया का जो प्रावधान है कहाँ से मिला है हमें? तो ये सराय नहर से समाधान का साक्ष्य हमें मिला है। जो समाधान की जो प्रक्रिया होती थी दफनाने की, सराय नहर से प्राप्त हुई है। महदाह से हमें जानकारी मिली है स्त्री पुरुष को एक साथ दफनाने का साक्ष्य कहाँ से मिला है? महदाह उत्तर प्रदेश से। सराय नहर से एक हत्या का प्रमाण मिला है। एक व्यक्ति के सर में पत्थर घुसा हुआ है तो उसे हत्या माना जा रहा है, तो सराय नहर में हत्या का प्रमाण मिला है। पूछा जा सकता है हत्या का प्रमाण कहाँ प्राप्त हुआ है? सराय नहर में। और एक ऐसी समाधि यहाँ से मिली है जिसमें चार कंकाल एक साथ हैं, मतलब चार लोगों को एक साथ दफनाया गया है। कहाँ से साक्ष्य मिला है? सराय नहर से। और एक दमदमा स्थल है जो कि महाराष्ट्र में है, वहाँ से जानकारी मिलती है कि एक ही जो समाधि है उसमें तीन लोगों को दफनाया गया है। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे नवपाषाण काल के बारे में। तो कृषि के साक्ष्य यहाँ पे अच्छी तरीके से मिले हैं। जौ, कुल्थी, मूंग, खजूर, गेहूं, कपास आदि की खेती होने लगी थी यहाँ पर। आवास स्थायी हो गए थे और आर्थिक क्षेत्रों में परिवर्तन आया था। कृषि और पशुपालन बड़े पैमाने पर होने लगा था। व्यक्तिगत संपत्ति की भावना का विकास हुआ था। लोग अपनी संपत्ति के लिए लड़ने भी लगे थे। तो ये सभी चीज़ें इसमें थी।
उत्पादन वर्ग में पुरुष की महत्वपूर्ण भूमिका थी, इसलिए कहा जा सकता है कि पितृसत्तात्मक जो समाज है वो शुरू हो गया था नवपाषाण काल में। धार्मिक क्षेत्र की बात करें तो मातृदेवी की पूजा होती थी, प्रकृति की पूजा होती थी, पुनर्जन्म में लोगों का विश्वास था, विश्वास था। ये सभी चीज़ें कहाँ की हैं? नवपाषाण काल की। कुछ महत्वपूर्ण स्थल है नवपाषाण काल के, पूछे जा सकते हैं। ये सभी स्थल इंपॉर्टेंट है, नाम जितने भी हैं। तो बुर्ज होम से जानकारी मिलती है नवपाषाण काल की, यह है कश्मीर में। चिरांद कहाँ है? यह है बिहार में। मास्की कर्नाटक में है, ब्रह्मगिरी कर्नाटक में है, हल्लूर कर्नाटक में है। तो ये सभी स्थल जहाँ से नवपाषाण काल की जानकारी मिली है। पिकली हल कर्नाटक में है, पयमपल्ली ये तमिलनाडु में है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है नवपाषाण काल के बारे में। तो पंचोह जो जगह है विंध्य वाले क्षेत्र में, यहाँ से नवपाषाण काल, ताम्रपाषाण काल और लौह युग तक की सभी जानकारी मिलती है पंचोह वाले क्षेत्र से। बुर्ज होम जम्मू कश्मीर में स्थित है नवपाषाणकालीन स्थल। यहाँ से क्या क्या चीज़ें मिलती हैं? आखेट की जानकारी यानी शिकार की जानकारी मिलती है, मछली शिकार की जानकारी मिलती है, कृषि की, पशुपालन की, गर्तावास ये काफ़ी पूछा जाता है कहाँ से मिले हैं? बुर्ज होम से। और मनुष्य के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य कहाँ मिला है? बुर्ज होम से। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। आगे है गुफ कराल। गुफ कराल कश्मीर में है ये भी। यहाँ से क्या क्या चीज़ें मिली हैं? सिलबट्टा मिला है गुफ कराल से और हड्डी की सुई मिली है। तो गुफ कराल से सिलबट्टा और हड्डी की सुई। दक्षिण भारत में जो नवपाषाणकालीन संस्कृति थी उसका उदाहरण क्या है? नागार्जुनी कोंडा। यहाँ से नवपाषाणकालीन स्थल मिले हैं। ये संस्कृति एक अलग तरह की थी। फिर है पाषाणकालीन अनुसंधान प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? कुछ इंपॉर्टेंट ये फैक्ट हैं जो हमें याद रखने हैं। तो अनुसंधान प्रारंभ करने का जो श्रेय है वो दिया जाता है रॉबर्ट ब्रूस फुट को। ये एक तरह के भूवैज्ञानिक थे या पुरातत्वविद भी इन्हें कहते हैं। तो ये इन्होंने जो अनुसंधान प्रारंभ किया था पाषाण काल का, कब किया था? 1863 में। ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। फिर है पाषाणकालीन जो अनुसंधान थे वो बाद में किसने किए थे? 1935 में। ये एल कैम्ब्रिज, डी टेरा और पीटरसन। डी टेरा और पीटरसन के नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आगे चलते हैं, स्थान है और वहाँ से प्राप्त साक्ष्य क्या क्या हुए हैं। तो मेहरगढ़ से प्रथम कृषि का साक्ष्य मिला है। पहली बार कृषि का साक्ष्य कहाँ से मिला है? मेहरगढ़ से, जो कि पाकिस्तान में है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के लहुरा देव में भी जो धान की भूसी है उसका साक्ष्य मिला है, जो कि यहाँ से भी पुरानी है, लेकिन अभी जो लिखित में आया है, जो सभी जगह ने मतलब सभी देशों ने माना है, वो मेहरगढ़ है अभी। और हमारा हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर में जो साक्ष्य मिला है वो सबसे पुराना है फिलहाल। फिर है इनाम गाँव। इनाम गाँव मातृ देवी की लघु मूर्ति मिली है यहाँ से। सांड की मूर्ति मिली है, मतलब मिट्टी की मूर्ति मिली है सांड की, कहाँ से? इनाम गाँव से। ये महाराष्ट्र वाला एरिया है। फिर टेक्कल कोट से सोने की बाली मिली है, टेक्कल कोट से सोने की बाली। बागोर और आदमगढ़ से पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं। चिरांद से हड्डी के औजार मिले हैं चिरांद से। फिर हस्तिनापुर से जंगली गन्ना, चावल, कांच की चूड़ियाँ, ये सभी कहाँ से मिली हैं? हस्तिनापुर से। बुर्जहोम से क्या मिला है? गर्तावास, जो ज़मीन के अंदर घर वाला। फिर मानव को कुत्ते के साथ दफनाने का साक्ष्य बुर्जहोम से मिला है। जखेड़ा से लोहे की हंसिया मिली है, कुदाल और ताम्र चूड़ियाँ मिली हैं। कोलडीवा से चावल का प्रथम साक्ष्य मिला है, कोलडीवा से। नेवासा से सूती कपड़े का साक्ष्य मिला है। अतरंजी खेड़ा से कपड़े की छपाई के अवशेष मिले हैं। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं।
यहाँ पे वही चीज़ लिखी है जो लहुरा देव में चावल के साक्ष्य मिले थे। ये यहाँ पे लिखा है कि नौ हज़ार ईसा पूर्व से लेके आठ हज़ार ईसा पूर्व के ये साक्ष्य हैं, जो संत कबीर नगर में मिला है। आगे चलेंगे, ताम्रपाषाण कालीन कुछ संस्कृतियाँ थीं, इसे देखेंगे। अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वहाँ पे पाषाण काल की बात कर रहे थे, अब यहाँ तांबे का भी यहाँ पे यूज़ होगा, पाषाण के साथ मतलब पत्थरों के साथ अब तांबे का भी यूज़ होने लगा। और ये ज़्यादा पहले की बात नहीं है, वो जो अभी तक हम पढ़ रहे थे वो स्टोन एज थी पूरा, बहुत पुरानी बात। अब ये 2100 से 1500 ईसा पूर्व की बात है ये, और इसी के टाइम की लगभग सभी बातें हैं। इन्हें अलग संस्कृति कहा जाता है, ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति। इसमें जो एक संस्कृति हम पढ़ेंगे, बस इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें देखेंगे। आहार संस्कृति, ये कहाँ का क्षेत्र है? आहार, तो ये राजस्थान का क्षेत्र है, आहार और गिलुंद। तो ये आहार गिलुंद दोनों ही आहार संस्कृति के अंतर्गत आता है। तो यह कहाँ का क्षेत्र है? राजस्थान का क्षेत्र। और ये जो आहार है इसे पहले ताम्रवती या फिर ताम्रवती भी कहा जाता था, क्योंकि यहाँ तांबे का बहुत ज़्यादा उत्पादन होता था और फिर है यूज़ होता था तांबे का। फिर मालवा संस्कृति, मालवा संस्कृति में क्या क्या जगह आती है? कायथा, एरण, नागदा और नौदा टोली। तो ये जो कायथा है इसी नाम से इसे कायथा संस्कृति के भी नाम से जाना जाता है। तो मालवा संस्कृति, कायथा संस्कृति लगभग एक ही है, कायथा, एरण, नागदा, नौदा टोली। तो कायथा वाले टाइम को कायथा संस्कृति कहते हैं। और ये जो नौदा टोली है इसका उत्खनन किसने करवाया था ये पूछा जाता है, एस डी संकलिया ने करवाया था। और एक चीज़ पूछा जाता है, ये जो भीम बेटका है इसका पहली बार किसने पता लगवाया था? तो वाड़क्कर महोदय एक लोग थे, उन्होंने ही भीम बेटका की जो खोज की थी। और उसके बाद वहाँ पे जो पता कराया था कि यहाँ पे जो पाषाणकालीन संस्कृति है इसके साक्ष्य मिलते हैं या नहीं, ये सभी चीज़ें उन्होंने पता करवाई थी। जोरवे संस्कृति क्या है? ये जोरवे संस्कृति महाराष्ट्र वाले एरिया में थी, दायमाबाद, इनाम गाँव, नेवासा, तो ये सभी चीज़ें आती हैं। जोरवे जोरवे संस्कृति में ऐसे पूछ लिया जाता है कि किस किस राज्य से, वर्तमान राज्य से संबंधित है जोरवे संस्कृति, महाराष्ट्र से। आगे चलेंगे, या फिर दायमाबाद किन संस्कृति से संबंधित है, जोरवे संस्कृति से। आगे चलेंगे, दक्षिण भारत की बात करेंगे। दक्षिण भारत में ब्रह्मगिरी, उतनूर और संगनकल्लू, ये कहाँ के क्षेत्र हैं? दक्षिण भारत के, जो ताम्रपाषाणकालीन स्थल हैं ये। फिर है गेरुवर्णु गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति, तो ये उत्तर प्रदेश की संस्कृति है। जहाँ पे पहले हड़प्पा सभ्यता थी वहीं पे पहले ये संस्कृति थी। सहारनपुर यूपी में हड़प्पा सभ्यता का हमें अवशेष मिलता है और आलमगीर में मिलता है, आलमगीर मेरठ में मिलता है हड़प्पा का अवशेष। इससे पहले हस्तिनापुर और ये जो आलमगीरपुर है यहाँ से हमें गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति के साक्ष्य मिले हैं, जो कि हड़प्पा के पहले से हैं। तो हड़प्पा हम बाद में पढ़ेंगे, अभी ये गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति आई थी जो ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति थी। अब कुछ क्वेश्चन है जो इसके आंसर करेगा उसका मैं वीडियो के जो अगला वीडियो आएगा उसमें मैं उनके नाम बताऊंगी और उसका इसका आंसर भी दूंगी। तो ये आप ध्यान से देख लीजिए, कमेंट सेक्शन में इसके आंसर बताइएगा। भीमबेटका और नौदा टोली के उत्खननकर्ताओं के नाम क्या हैं? मध्य पाषाण काल में पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? आहार का प्राचीन नाम क्या है और यह वर्तमान में किस राज्य क्षेत्र में है?
फिर है प्रागैतिहासिक काल और आदि ऐतिहासिक काल में क्या अंतर है। फिर आखिरी जो क्वेश्चन है पांचवा, लौरा देव उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है। ये पांचों क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इससे आपका पता चलेगा आपको कि आपको कितनी चीज़ें याद हुई हैं इतनी देर में। खुद की खुद की नॉलेज आप टेस्ट करेंगे। अगर आपको अभी याद नहीं हुआ, गूगल सर्च मत करिए। अगर आपको अभी याद नहीं हुआ ये चीज़ें तो एक बार दोबारा से देख लीजिए। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है UPPCS या यूपी के किसी भी एग्जाम के लिए। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.